Networking एक ऐसा टॉपिक है cyber security के फील्ड में जिसके बिना आप एक सक्सेसफुल करियर नहीं बना पाएंगे। तो welcome back to this video दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों हम networking playlist को लेकर आ गए हैं। ये हमारा पहला वीडियो है networking course का एंड इस कोर्स में आप कंप्लीटली networking को सीखेंगे, बिल्कुल बेसिक लेवल से लेकर कैसे आप एक computer network को अपनी कंट्रोल में लेंगे, ये सारी चीजें दोस्तों इस playlist में आप सीख पाएंगे। तो ये पहला वीडियो है, तो इसमें हम कंप्लीट बेसिक चीजों को सीखेंगे, जैसे कि network होता क्या है, किसे हम network कहते हैं, कितने टाइप्स के network होते हैं, कौन कौन सी कम्युनिकेशन मीडिया होता है, इन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। देन इसके बाद जितने भी वीडियो आएंगे उसमें हम थोड़ी सी एडवांस लेवल पर बात करेंगे, जैसे कि कंप्यूटर किस तरह से काम करता है, किस डिवाइस को एक network में आईपी एड्रेस किस तरह से एलोकेट होता है, किस तरह से डेटा एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को ट्रांसफर होता है। देन उसके साथ साथ आप किस तरह से किसी भी network को मॉनिटर करेंगे एंड उस network को अपनी कंट्रोल में लेंगे, ये सारी चीजें आने वाले वीडियो में हम सीखेंगे। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, क्योंकि इस तरह की वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। एंड प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे इसी तरह के कोर्स पाने के लिए। अगर आप थोड़ी से भी cyber security फील्ड में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम अपने कोर्स को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कोर्स में इस playlist में हम क्या क्या सीखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो what is a network, network क्या है, then types of network, then networking device, then transmission media, यानी कि एक network फॉर्म करने के लिए, एक network बनाने के लिए कौन कौन सी मीडिया यूज होता है। हम दोनों मीडिया को डिस्कस करेंगे, वायर और वायरलेस। देन उसके बाद हम networking Topology को देखेंगे। देन उसके बाद हम आईपी एड्रेस को देखेंगे कि आईपी एड्रेस वर्जन फोर क्या होता है, आईपी सिक्स वर्जन क्या होता है, इन सारी चीजों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद हम मैक एड्रेस के बारे में बात करेंगे जो कि परमानेंट एड्रेस है। देन उसके बाद networking प्रोटोकॉल्स की बात करेंगे कि आखिर किस तरह से किस रूल को फॉलो करके एक networking में डेटा एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक जाता है, ये सारी चीजों को हम कवर करेंगे। देन उसके बाद networking पोर्ट्स, कितने पोर्ट्स होते हैं एंड कौन सी पोर्ट्स पर क्या काम होता है, ये सारी चीजों को देखेंगे। देन उसके बाद ओएसआई मॉडल को डिस्कस करेंगे, देन टीसीपी यूडीपी मॉडल को डिस्कस करेंगे, देन ये दोनों मॉडल के बीच जो भी डिफरेंस है उसको डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद हम network को स्कैन करना सीखेंगे कि आखिर किस तरह से आप किसी भी network को, चाहे वो आपकी खुद की network हो या फिर किसी और के network हो, किस तरह से आप स्कैन करेंगे, उसमें वल्नरेबिलिटीज को फाइंड करेंगे, ये सारी चीजें दोस्तों इस कोर्स में मिलने वाला है। देन उसके बाद हम किसी भी network को किस तरह से मॉनिटर किया जाता है उसको भी हम डिस्कस करेंगे, कौन कौन से टूल यूज होता है, उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। देन आखिर में हम ये सीखेंगे कि आप किसी भी network को कैसे अपनी कंट्रोल में ले सकते हो, उस network के अंदर क्या क्या वल्नरेबिलिटीज है उसे कैसे फाइंड करोगे एंड किस तरह से अपनी कंट्रोल में लोगे, ये सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। और ये सारी ट्यूटोरियल दोस्तों हम काली लिनक्स पर परफॉर्म करने वाले हैं। तो अगर आपको काली लिनक्स क्या है पता नहीं है तो ऑलरेडी इस चैनल पर काली लिनक्स की ट्यूटोरियल अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो हम अपना पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर जो पहला सवाल आता है वो व्हाट इज़ ए network, यानी कि network क्या होता है। पहले ये जानना पड़ेगा कि network क्या है। तो यहाँ पर सिंपली लिखा है, आप यहाँ पर देख सकते हो, a network is an interconnection of two or more computer and computing device. Such interconnection allows computer to share data and resources among each other. यानी कि जब दो से ज़्यादा कंप्यूटर आपस में कनेक्ट होते हैं उसे हम network कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इमेज यहाँ पर शो कर रहा है, देख सकते हो, यहाँ पर तीन कंप्यूटर हैं, देन एक मोबाइल, एक प्रिंटर, एक सर्वर है। और ये सारी चीज़ें जिसको हम नोड कहते हैं, ये सारी नोड एक ही networking device के साथ कनेक्ट हैं। जैसे कि यहाँ पर स्विच लिखा है, देन यहाँ पर और एक networking device है राउटर, इसके साथ कनेक्ट है। तो ये हो जाता है एक तरह का network. देन एक network फॉर्मेशन होने के बाद उसमें हम इजीली एक कंप्यूटर से किसी दूसरे कंप्यूटर को या फिर किसी दूसरी डिवाइस को डेटा शेयर कर सकते हैं, और डेटा शेयर करने के लिए ही दोस्तों network को बनाया जाता है। तो समझ लिया, network का मतलब होता है जब दो से ज़्यादा कंप्यूटर या फिर कंप्यूटिंग डिवाइस आपस में कनेक्ट होते हैं उसको हम network कहते हैं। देन आगे हम बात करते हैं कितनी टाइप्स की network हैं। तो मैं यहाँ पर बता दूँ, अ, किसी भी network की ज्योग्राफिकल एरिया के हिसाब से, यानी कि उसकी रेंज के हिसाब से उनको डिवाइड किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो पर्सनल एरिया network है जिस, जिसको हम पेन कहते हैं, देन लैन है जिसका मतलब होता है local area network, then MAN जिसका मतलब होता है metropolitan area network, then WAN जिसका मतलब होता है वाइड एरिया network. एंड ये सारे network की रेंज दोस्तों अलग-अलग होता है। सबसे जो लोएस्ट रेंज होता है वो है पेन, सबसे ज़्यादा जो रेंज होता है जिसकी रेंज होता है वो है वान, यानी कि वाइड एरिया network. तो हम इन सारी network की जो चार network आप यहाँ पर देख सकते हो, इनको हम थोड़ी सी डिस्कस करेंगे। आ, तो मैं यहाँ पर एक चीज़ें आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं आपको networking के कंसेप्ट सिखाऊंगा, ना कि network, networking की पूरी डिटेल सिखाऊंगा, क्योंकि आपको cyber security के फील्ड में अपना करियर बनाना है, ना कि किसी ट्वेल्थ या फिर इलेवेंथ की एग्जाम देना है। तो आप उस हिसाब से चलिए, मैं आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा, एक एक चीज़ से रूबरू कराऊंगा, कौन से डिवाइस, किस डिवाइस को क्या कहते हैं, किस डिवाइस को किस तरह से यूज़ किया जाता है, किस टूल को यूज किया जाता है किसी भी network को मैनेज करने में, मॉनिटर करने में, स्कैन करने में। तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। फुल्ली एक cyber security एक्सपर्ट को जितना भी पता होना चाहिए वो सारी चीज़ें हम कवर करेंगे, कुछ भी इधर उधर की चीज़ें हम इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। नीट एंड क्लीन हम अपने networking course को आगे लेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक को हम डिस्कस करते हैं, जो कि हमारा चार टाइप का network है, जो है पर्सनल एरिया network. तो पेन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल एरिया network. देन यहाँ पर आप देख सकते हो, it is a network form by interconnecting a few personal device like computer, laptop, mobile, printer etcetera.
All of these device lie within an approximate range in 10 meter. यानी कि जब हम खुद की एक network बिल्ड करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप अपने पर्सनल डिवाइस से यानी कि मोबाइल से अपना हॉटस्पॉट ऑन किया, देन उस हॉटस्पॉट से आप एक कंप्यूटर को, लैपटॉप को या फिर किसी और मोबाइल को जब कनेक्ट करते हैं तो उसे हम पैन कहेंगे, पर्सनल एरिया network कहेंगे। एंड जो पैन की कवरेज रेंज होता है दोस्तों वो सिर्फ 10 मीटर होता है, यानी कि 10 मीटर के अंदर ही हम पर्सनल एरिया network को बिल्ड कर पाएंगे और यूज कर पाएंगे। ओके, देन जो नेक्स्ट टाइप का network है वो है लैन। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया network, यानी कि ये एक लोकल एरिया network है। It is a network that connect computer, mobile phone, tablets, printer etcetera place at a limited distance. The geographical area cover by a LAN can range from a single room, a floor, an office having two or more buildings in the same premise, laboratory, a school, college, university campus. यानी कि लैन जो भी है वो एक छोटा सा network है जिसमें हम छोटा, एक छोटा सा networking devices को यूज़ करते हैं एंड उसके मदद से हम अपने ऑफिस में एक network फॉर्म कर सकते हैं, ऑफिस में यूज़ किया जाता है। देन स्कूल कॉलेज में जो आप network देखते हो उसे हम लोकल एरिया network कहते हैं। एंड इस network में भी आप मोबाइल फ़ोन को, कंप्यूटर को, टैबलेट्स को, प्रिंटर को कनेक्ट कर सकते हो। और इसकी भी जो डिस्टेंस है, कवरेज एरिया है वो भी लिमिटेड है दोस्तों। जैसे कि आप आ, अपने ऑफिस में इसे यूज कर सकते हो, आपकी, आपकी ऑफिस की रेंज जितना है आप इसे सिंगल रूम में यूज कर सकते हो, एक फ्लोर में यूज कर सकते हो, एक स्कूल कैंपस में यूज कर सकते हो, किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के कैंपस में यूज कर सकते हो। ओके, तो समझ लिया लैन क्या है। देन उसके बाद हम बात करते हैं मैन के बारे में, जिसका फुल फॉर्म होता है metropolitan area network. Metropolitan are network in extended form of LAN, यानी कि जब लैन यानी कि लोकल एरिया network का रेंज बड़ा हो जाता है या फिर 2 से 3 लोकल एरिया network कनेक्ट हो जाते हैं किसी भी, किसी भी सिटी या फिर टाउन को इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए, तो उसे हम मैन कहते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया network कहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, which covers a large geographical area like a city और टाउन, यानी कि मैन को हम किसी भी लार्ज सिटी में या फिर टाउन में यूज कर सकते हैं। इसकी जो रेंज है वो पूरी की पूरी एक सिटी या फिर टाउन को कवर करता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो जो लैन है, लोकल एरिया network है, आ, इसका जो अपग्रेड वर्जन है उसे हम मैन कहते हैं। या फिर आप ये भी कह सकते हो कि जब 2 से 3 लैन कनेक्ट हो जाते हैं आपस में, वो एक मैन में फॉर्मेशन हो जाते हैं। देन नेक्स्ट पॉइंट को हम देखते हैं, this kind of network can be extended up to 30 to 40 kilometre. Sometimes many LAN are connected together to form a MAN. जैसे कि यहाँ पर साफ लिखा है, देख सकते हो, इसकी जो रेंज है वो 30 टू 40 किलोमीटर तक होता है, इसकी जो कवरेज एरिया है वो 30 टू 40 किलोमीटर तक होता है।
देन हम डिस्कस करते हैं वन के बारे में। तो वन का जो फुल फॉर्म होता है वो है wide area network. WAN is the connection of network LAN MAN PAN of network. यानी कि यानी कि लैन network हम उसे कहेंगे जब local area network, metropolitan area network and personal area network आपस में मिलेंगे और एक बड़ा network फॉर्म करेंगे, उसे हम कहते हैं वाइड एरिया network. यानी कि आप ये समझ सकते हो कि जब सारे network आपस में कनेक्ट हो जाते हैं तो उसे हम वाइड एरिया network कह सकते हैं। One of the example of WAN is internet, यानी कि इंटरनेट को हम वाइड एरिया network कह सकते हैं। तो ओवरऑल जितने भी टाइप्स की network थी, फोर टाइप्स के network थे, उनको हम समझ लिए। देन थोड़ा सा हम यहाँ पर जितने भी network हैं उसको समझ लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ये एक पर्सनल एरिया network का एग्जाम्पल है, जिसमें एक डिवाइस से, एक पर्सनल डिवाइस से बहुत सारे डिवाइस कनेक्टेड हैं, जैसे कि हेडफोन, रिमोट, स्मार्टफोन, देन यहाँ पर प्रिंटर, माउस या फिर और एक लैपटॉप्स। तो ये हो जाता है पर्सनल एरिया network. जब हम अपने पर्सनल डिवाइस से कुछ और डिवाइस को कनेक्ट करते हैं तो उसे कहा जाता है personal area network. Then local area network का यहाँ पर आप एग्जांपल देख सकते हो, एक स्विच यहाँ पर लगा है, देन स्विच से एक राउटर लगा है, राउटर से ही आता है, राउटर से इंटरनेट आने के बाद वो स्विच से सारे डिवाइस को प्रोवाइड करता है। ये बड़ा कंसेप्ट है, हम आगे डिस्कस करेंगे इसके बारे में डीपली। हाँ, तो यहाँ पर देख सकते हो लैन केबल के थ्रू यहाँ पर लैपटॉप कनेक्ट है स्विच के साथ, कंप्यूटर कनेक्ट है, देन दूसरा कंप्यूटर, देन अगेन तीसरा कंप्यूटर कनेक्ट है यहाँ पर, देन उसके साथ साथ एक प्रिंटर भी कनेक्ट है। यानी कि ये इसका रेंज थोड़ा कम है, बट ये एक लोकल एरिया network है। देन यहाँ पर मेट्रोपॉलिटन एरिया network का एग्जांपल है, जब दो से तीन लोकल एरिया network आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो चार लोकल एरिया network है यहाँ पर, जब कनेक्ट हो जाते हैं आपस में तो उसे हम मेट्रोपॉलिटन एरिया network कहते हैं। देन अगर वन की बात किया जाए तो यहाँ पर देख सकते हो जितने भी network है, जैसे कि लैन यहाँ पर है, बहुत सारे लैन कनेक्टेड है, वन कनेक्टेड हो सकते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया network कनेक्टेड हो सकते हैं। तो ओवरऑल ये सारे network जितने भी network हैं जब आपस में कनेक्ट हो जाते हैं तो उसे हम वाइड एरिया network कहते हैं। ओके, मुझे लगता है आप क्लियर हो चुके होंगे टाइप्स ऑफ network के बारे में। देन आगे हम डिस्कस करते हैं networking device के बारे में। तो दोस्तों networking device उसे कहते हैं जिसकी मदद से हम किसी भी network को फॉर्म फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो networking device are physical device that are required for communication and interaction between hardware on a computer network. यानी कि networking device वो फिजिकल डिवाइस होता है जिसके माध्यम से हम किसी भी network को फॉर्मेशन किया जाता है। देन उस डिवाइस के मदद से ही उस network में कम्युनिकेशन पॉसिबल होता है। यानी अगर networking device नहीं है तो हम किसी भी तरह का network फॉर्मेशन नहीं कर पाएंगे और ना ही एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को हम डेटा ट्रांसफर कर पाएंगे। अगर वहीं पर टाइप्स ऑफ networking device की बात किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे networking device है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे आगे। तो हब है, हब क्या है वो भी देखेंगे, स्विच है, राउटर है, ब्रिज है, gateway, modem, repeater, access point, NIC, ये सारी डिवाइस के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे।
तो चलिए एक एक करके सारे डिवाइस को डिस्कस करते हैं। तो पहला हॉप को हम डिस्कस करेंगे। Hop is a networking device that connect multiple computer networking device together. Hop is a simplest in family of networking device, यानी कि हॉप एक तरह का networking Device होता है जिसके मदद से हम बहुत सारी और डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं आपस में। तो ये जो हॉप है ये बहुत ही सिंपल डिवाइस है। networking, जितने भी networking Device है उनसे ये बहुत ही सिंपल डिवाइस है। Hop does not perform packet filtering or addressing function. They just send data packets to all connected device. Hops operate at the physical layer of the open system interconnection, जिसको हम OSI मॉडल कहते हैं। यानी कि अगर आपकी network हॉप्स से कनेक्टेड है, हॉप्स की मदद से फॉर्मेशन किया गया है, तो आप जब भी किसी को डेटा सेंड करेंगे तो आपकी डेटा फिल्टर नहीं होगा, यानी कि आप वायरस भी सेंड कर लिए तो वो जाएगा। एंड इसकी जो बहुत बड़ा जो मेजर प्रॉब्लम है, अगर आप किसी भी डिवाइस को एक डेटा सेंड कर रहे हैं, आपके network के साथ जित-, जितने भी डिवाइस कनेक्टेड हैं, हॉप क्या करता है उन सारे डिवाइस को डेटा सेंड करता है। मगर आप जिसको सेंड करना चाहते हो सिर्फ उसी को सेंड नहीं करता, बल्कि जितने भी डिवाइस कनेक्टेड हैं network के अंदर वो सारे डिवाइस को सेंड करता है। तो इसकी ये है सबसे बड़ा प्रॉब्लम। तो इसीलिए हॉप्स को ज़्यादातर लोग यूज नहीं करते किसी भी networking में। तो जैसे कि आप यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हो, ये है हॉप की इमेज, कुछ इस तरह से दिखता है हॉप। देन उसके बाद स्विच आता है दोस्तों। स्विच, स्विच को हॉप्स की अपग्रेड वर्जन माना जाता है दोस्तों। Switch generally have a more intelligent than a hop. A switch is a multi port device that improve network efficiency. यानी कि स्विच हॉप के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छे से काम करता है। देन स्विच एक मल्टी पोर्ट डिवाइस है, यानी कि इसमें बहुत सारे पोर्ट्स आते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे पोर्ट्स हैं यहाँ पर, जितने भी पोर्ट्स यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे पोर्ट्स हैं, बट यहाँ पर हॉप में बहुत लिमिटेड पोर्ट हैं। तो इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्विच को यूज करने से कितना एफिशिएंसी इंक्रीज होगा हमारे network में। Okay, then switch can read the hardware address of incoming packets to transmit them to the proper destination. जैसे कि हमने हॉप के केस में बात किए थे कि हम जब भी किसी डेटा को पर्टिकुलर एक डिवाइस को सेंड करना चाहते हैं और सेंड करते हैं तो हॉप क्या करता है, वो डेटा को सारे डिवाइस को सेंड करता है। बट स्विच के केस में ऐसा नहीं होता। हम जिस भी पर्टिकुलर डिवाइस को डेटा सेंड करना चाहते हैं प्रॉपर डेस्टिनेशन को स्विच वो डेटा को पहुंचाता है। तो इसमें कोई भी झंझट वाला बात नहीं है, यानी कि हम जिस डिवाइस को डेटा सेंड करना चाहते हैं हमारे डिवाइस से हम इजीली सेंड कर सकते हैं, प्रॉपर डेस्टिनेशन को पहुंचेगा। ओके, यानी कि इसमें ट्रैफिक का जो झंझट था वो नहीं है। Okay, switch also improve network security because the virtual circuit are more difficult to examine in the network monitor. And switch के मदद से अगर आपने किसी भी network को फॉर्म, फॉर्म किया है तो आपके network की जो सिक्योरिटी है वो ज़्यादा एनहांस होता है एज कंपेयर टू हॉप, क्योंकि स्विच का जो वर्चुअल सर्किट डिजाइनिंग है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। तो जब कोई भी इस network को मॉनिटर करेगा तो अच्छे से समझ नहीं पाएगा कि किस तरह से network को फॉर्मेशन किया गया है। तो इससे क्या होता है कि हमारी जो network का सिक्योरिटी है वो इंक्रीज हो जाता है। Okay, Then a switch can work at either in data link layer और the network layer of the OSI model. Switch data link layer या फिर network लेयर में काम करता है। जितनी भी डेटा सेंड करना है एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस को, तो उस केस में वो डेटा लिंक लेयर या फिर network लेयर को काम में लेता है। तो ये जो लेयर हम बात कर रहे हैं, डेटा लिंक लेयर हो गया या फिर network लेयर हो गया, ये क्या है इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। जब हम OSI मॉडल पढ़ेंगे या फिर TCP UDP मॉडल पढ़ेंगे तो उसमें हम डीपली डिस्कस करेंगे इन सारी चीज़ों के बारे में। तो अभी से आप सिर्फ कंसिडर कर लीजिए कि इस तरह के कुछ लेयर होते हैं जिनमें स्विच काम करता है अपना। देन जो अगला डिवाइस है वो है राउटर। तो राउटर ही है वो डिवाइस दोस्तों जिसके मदद से हम वाईफाई रिसीव करते हैं, वाईफाई को यूज़ करते हैं। ओके, तो देख लेते हैं। और router help to transmit data packets to their destination. Router are intelligent device and they store information about the network they are connected to. यानी कि राउटर के मदद से ही हम किसी भी network में एक डेटा को प्रॉपर डेस्टिनेशन के पास पहुंचाते हैं। ओके, राउटर बहुत ही इंटेलिजेंट डिवाइस है, यानी कि दोस्तों उसे पता होता है कि हम किस डिवाइस को डेटा सेंड करना चाहते हैं, क्योंकि उसके पास ऑलरेडी एक टेबल होता है जिसे हम कहते हैं कैम टेबल, यानी कि जिसमें जितनी भी डिवाइस कनेक्टेड है network के अंदर उन सारे डिवाइस की एड्रेस होता है एंड उस एड्रेस के हिसाब से राउटर किसी भी डेटा को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को ट्रांसमिट करता है। Okay, router establish communication by maintaining table about the destination and local connection. जैसे कि हमने अभी बात किया कि उसके पास एक प्रॉपर टेबल होता है जिस टेबल के अंदर आ, सारे networking device के एड्रेस होते हैं एंड उस एड्रेस के अकॉर्डिंग जिस भी डिवाइस को जो डेटा सेंड करना है वो सेंड करता है। Okay, with the help of a router table has knowledge of routes a data packet could take from its source to destination. And इस टेबल के मदद से ही राउटर रूट्स को फाइंड करता है, रास्ता, रास्ता फाइंड करता है एंड उस रूट्स के हिसाब से पर्टिकुलर डेस्टिनेशन को अपने डेटा पैकेट्स सेंड करता है। Okay, each router interface has its own internet protocols जिसको हम आईपी एड्रेस कहते हैं and its own address resolution protocol जिसको हम एआरपी कहते हैं एंड लैन एड्रेस, यानी कि एक राउटर का उसका खुद का आईपी एड्रेस होता है, उसका खुद का एआरपी मॉड्यूल होता है, यानी कि प्रोटोकॉल होता है जिसके हिसाब से डेटा ट्रांसफर होते हैं। ये प्रोटोकॉल क्या है, आईपी एड्रेस क्या है, इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या है, ये सारी चीज़ों को हम बाद में डिस्कस करेंगे। ओके, एक राउटर की खुद की एक ओन आईपी एड्रेस होता है, आईपी एड्रेस तो आपको पता होगा। देन उसकी खुद की लैन एड्रेस होता है, देन उसकी खुद की एआरपी मॉड्यूल होता है जिसका फुल फॉर्म होता है एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल्स। यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हो एक राउटर कैसा दिखता है। हम आगे भी डिस्कस करेंगे राउटर किस तरह से काम करता है, पूरी networking को कवर करेंगे दोस्तों। ओके, देन हम बात करते हैं ब्रिज के बारे में दोस्तों। तो ब्रिज, ब्रिज का मतलब आपको पता होगा। तो यहाँ पर भी जो ब्रिज डिवाइस होता है दोस्तों उसका भी काम होता है दो network को कनेक्ट करना। जैसे कि यहाँ पर एक network है, यहाँ पर एक network है, ये दोनों network को ब्रिज जो डिवाइस है उसके मदद से कनेक्ट किया गया है। ओके, तो हम आगे देखते हैं। Bridge are use to connect two और मोर होस्ट और network सेगमेंट टुगेदर, यानी कि ब्रिज के मदद से हम दो network या फिर दो होस्ट को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। Okay, bridge are likes hops in many respect, यानी कि ब्रिज एक हॉप की तरह काम करता है। Okay, bridge work only at the physical layer and data link layer of the OSI model. And bridge भी दोस्तों physical layer and data link layer के अंदर ही अपना सारा काम करता है। Okay, bridge are also used to divide a large network into smaller section by sitting between two physical network segment and managing the flow of data between two. यानी कि ब्रिज की मदद से ही हम किसी बड़े-बड़े network को छोटे-छोटे सेगमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं एंड इजीली किसी एक सेगमेंट से दूसरी सेगमेंट को डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं। ओके, तो ओवरऑल कहा जाए तो ब्रिज के मदद से हम दो तीन network को आपस में मिलाते हैं या फिर बड़े network को छोटे-छोटे network में कन्वर्ट करते हैं। ओके, देन हम बात करते हैं गेटवे के बारे में। तो गेटवे की अगर बेसिक लेवल से बात किया जाए तो गेटवे एक राउटर की तरह काम करता है, यानी राउटर के अंदर ही गेटवे होता है। ओके, तो देख लेते हैं हम a router with added translation facilities with a gateway, यानी कि जब राउटर के अंदर ट्रांसलेशन फैसिलिटीज होता है तो उसे हम गेटवे कहते हैं। Okay, gateway perform all the function of routers and more. And gateway ही दोस्तों राउटर के जितना भी, अ, काम होता है, जितना भी फंक्शन होता है, वो सारी चीजें हम गेटवे की मदद से भी कर सकते हैं। Okay, gateway formally work at the transport layer and session layer of the OSI model. And जो गेटवे है वो ओएसआई मॉडल का, अ, जो ट्रांसपोर्ट लेयर होते हैं एंड सेशन लेयर होते हैं, उन दोनों लेयर को यूज करता है अपने काम को करने के लिए, किसी भी डेटा पैकेट्स को सेंड करने के लिए। ओके, देन आगे हम बात करते हैं gateway provide translation between networking technology such as open system interconnection OSI and transmission control protocol internet protocol, जिसको हम टीसीपी आईपी मॉडल कहते हैं। यानी कि गेटवे की मदद से हम दो networking टेक्नोलॉजी में डेटा को ट्रांसलेट कर सकते हैं। जैसे कि किसी ने ओएसआई मॉडल से डेटा ट्रांसफर किया बट आप टीसीपी आईपी मॉडल के यूज कर रहे हैं, तो उस केस में गेटवे की मदद से हम जो भी ओएसआई मॉडल से डेटा आ रहा है वो टीसीपी आईपी मॉडल में कन्वर्ट हो जाएगा, ट्रांसलेट हो जाएगा। तो गेटवे का यूज किया जाता है किसी भी डेटा को ट्रांसलेट करने के लिए, ऐसे समझिए। ओके, देन हम बात करते हैं मॉडेम के बारे में। मॉडेम की अगर बात किया जाए तो मॉडेम के जो फुल फॉर्म होता है वो है मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन। ओके, तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं। Modem are use to transmit digital signal analogue digital signal analogue telephone line, यानी कि डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए मॉडेम को यूज किया जाता है। ओके, तो मॉडेम की मदद से हम किसी डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर किसी एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर पिक्चर को देख सकते हो, यहाँ पर एक कंप्यूटर है जो कि डेटा सेंड किया डिजिटल फॉर्म में देन यहाँ पर एक मॉडेम लगा है और वो मॉडेम जो भी डिजिटल फॉर्म में है डेटा उसको एनालॉग फॉर्म में कन्वर्ट किया। ओके, अगेन जो हमारी डेस्टिनेशन डिवाइस का जो मॉडेम है वो इस डेटा को रिसीव किया, देन इस डेटा जो एनालॉग फॉर्म में था उसको फिर से डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट किया, जिसकी डिजिटल सिग्नल यहाँ पर लिखा है उसमें कन्वर्ट किया। देन फिर यहाँ पर जो डेस्टिनेशन डिवाइस है वो रिसीव किया इस डेटा को। तो इस तरह से मॉडेम काम करता है दोस्तों, किसी भी एनालॉग डेटा को डिजिटल में कन्वर्ट करता है या फिर डिजिटल डेटा को एनालॉग में कन्वर्ट करता है। ओके, तो आगे हम बढ़ते हैं। Thus digital service are converted by the modem into analog signal of different frequency and transmit to modem at the receiving location. जैसे कि हमने अभी बात की है, एक मॉडेम किसी भी डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। Okay, the receiving modem perform the reverse transformation and provide a digital output to device connected to a modem, usually a computer. यानी कि जो रिसीवर मॉडेम होता है वो जब एनालॉग सिग्नल को रिसीव करता है तो उस सिग्नल को वापस से डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है एंड उसके साथ जो भी कंप्यूटर कनेक्ट है उसको डिजिटल सिग्नल प्रोवाइड करता है। यानी कि ओवरऑल कहा जाए तो मॉडेम का काम होता है किसी भी सिग्नल को एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करना, चाहे वो डिजिटल से एनालॉग हो या फिर एनालॉग से डिजिटल हो। ओके, तो देन हम बात करते हैं रिपीटर के बारे में। तो रिपीटर वर्ड से ही आपको पता लग गया होगा कि किसी चीज को रिपीट कर रहा होगा ये। A repeater is a electronic device that amplify the signal that it receive. यानी कि रिपीटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि, अ, किसी भी सिग्नल को रिसीव करके उसे वापस से एम्पलीफाई करता है, यानी कि उसकी रेंज को बढ़ाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास एक वाईफाई है जिसकी रेंज है 10 मीटर, बट आपकी केबिन राउटर से 20 मीटर डिस्टेंस पर है, तो आप उस कंडीशन में रिपीटर का यूज कर सकते हो। तो जो राउटर का रेंज है 10 मीटर, उस 10 मीटर की जगह पर आप रिपीटर, रिपीटर को यूज करेंगे एंड वो रिपीटर जो वाईफाई का रेंज है, जो राउटर का रेंज है, उसे बढ़ा देगा और 20 से 30 मीटर तक। तो आप इजीली राउटर से 30 मीटर दूर रहकर भी आप उस राउटर के network को यूज कर पाएंगे। ओके, तो उस कंडीशन में रिपीटर को यूज किया जाता है किसी भी सिग्नल को वापस से रिपीट करने के लिए या फिर उसकी रेंज को बढ़ाने के लिए। Okay, then you can think of repeater as a device which receives a signal and retransmit it at higher level or higher power so that the signal can cover longer distance more than 100 meters for standard LAN cable. यानी कि जैसे कि हमने अब बात किए थे कि एक राउटर का यूज किया जाता है किसी भी network की रेंज को बढ़ाने के लिए, तो यूजुअली 100 मीटर तक हम इंक्रीज कर सकते हैं किसी भी network की रेंज को रिपीटर की मदद से। ओके, Repeater work on the physical layer and यहाँ पर भी दोस्तों रिपीटर फ़िज़िकल लेयर पर काम करता है। तो हमने काफ़ी सारे लेयर को अभी देखा है, जैसे कि data link layer, physical layer, session layer, networking layer, इन सारी लेयर को दोस्तों हम आगे डिस्कस करेंगे, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। ओके, तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा दोस्तों, इस इस तरह की वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो यार, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो। एंड जितना चाहो उतना शेयर करो दोस्तों इस वीडियो को। मैं आगे आने वाली वीडियो में बहुत एडवांस लेवल की चीज़ें लाने वाला हूँ, जैसे कि जैसे कि आप किसी भी network को स्कैन कर सकते हो, उसके अंदर कौन कौन सी वल्नरेबिलिटी है उसे फाइंड कर सकते हो एंड किस तरह से अपनी कंट्रोल में लोगे, ये सारी चीज़ों को दोस्तों हम बात करेंगे। तो बस मैं यही कहूँगा कि दोस्तों आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड प्लीज़ सपोर्ट करो यार। ओके, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सेस पॉइंट के बारे में। तो एक्सेस पॉइंट भी दोस्तों एक तरह का networking device होता है। An access point can technically involve in wire और वायरलेस कनेक्शन। तो एक्सेस पॉइंट को हम दोनों कनेक्शन में यूज कर सकते हैं, चाहे वो वायरलेस हो या फिर वायर्ड हो। Okay, it commonly a wireless device. जो एक्सेस पॉइंट है वो एक वायरलेस डिवाइस है। Wireless access point consist of transmitter and receiver device use to create wireless LAN. यानी कि हम एक्सेस पॉइंट को यूज करके वाईफाई क्रिएट कर सकते हैं। जो वायरलेस एक्सेस पॉइंट होता है उसको हम क्रिएट कर सकते हैं। वायरलेस एक्सेस पॉइंट हम किसे कहते हैं? वाईफाई को कहते हैं। जो हम केबल केबल के थ्रू डेटा ट्रांसमिट होता है उसे हम केबल कहते हैं, लैन केबल कहते हैं। बट जो वाईफाई आता है उसे हम वायरलेस एक्सेस पॉइंट कहते हैं। तो यानी कि हम एक्सेस पॉइंट डिवाइस के मदद से किसी भी वाईफाई को क्रिएट करते हैं। Okay, access point typically a separate network device with in built in antenna, transmitter, adapter. यानी कि एक वायरलेस पॉइंट डिवाइस के अंदर एंटेना होता है, ट्रांसमीटर होता है एंड एडेप्टर होता है, जिसके मदद से वो सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल वो वाईफाई जनरेट करता है एंड जो भी सिग्नल आते हैं, जो भी डेटा ट्रांसफर करना होता है नेट, एक network के अंदर, ये सारी चीज़ें वो एंटेना, ट्रांसमीटर एंड एडेप्टर की मदद से मैनेज करता है। Okay, then it work at the second OSI layer, data link layer, and it can operate either in as bridge and standard wide network to wireless device or as a router passing data transmission from one access point to another. यानी कि एक्सेस पॉइंट जो डिवाइस है वो एक राउटर की तरह भी काम करता है, एक ब्रिज की तरह भी काम करता है, ओवरऑल जितने भी networking device है उन सारी चीज़ों की तरह काम करता है। क्योंकि दोस्तों इससे ही वाईफाई जनरेट होता है एंड जितने भी वायरलेस डिवाइस होते हैं हमारे पास एक network के अंदर, उस डिवाइस के मदद से हम डाटा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो सीधे वायरलेस पॉइंट पर जाएगा एंड वायरलेस पॉइंट से ही जितने भी डिवाइस कनेक्टेड है वो सारे डिवाइस को डेटा सेंड करेगा। तो ओवरऑल कहा जाए तो एक्सेस पॉइंट जो है, जो एक्सेस पॉइंट है उसे हम वाईफाई क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट डिवाइस को देख लेते हैं जो कि है एनआईसी, जिसका फुल फॉर्म होता है network इंटरफेस कार्ड। तो NIC stand for network interface card. Is a hardware component without which a computer can not be connected over a network. यानी कि एनआईसी का फुल फॉर्म होता है network इंटरफेस कार्ड और ये एक तरह का hardware कंपोनेंट है जो कि <clears throat> hardware कंपोनेंट है जिसके बिना आप किसी वायरलेस network के साथ कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। क्योंकि दोस्तों ये जो एनआईसी कार्ड होता है, network इंटरफेस कार्ड होता है, यही वो कार्ड होता है जिससे दोस्तों हमें एक फिजिकल एड्रेस मिलता है जिसके मदद से हम किसी भी network के साथ कनेक्टेड हो सकते हैं। अगर आपके सिस्टम में एनआईसी कार्ड नहीं है तो ना ही आप केबल के थ्रू कनेक्ट हो पाएंगे और ना ही आप वायरलेस के थ्रू कनेक्ट हो पाएंगे किसी भी network में। ओके, तो हमारी जो सिस्टम में जो वाईफाई होता है वो एनआईसी कार्ड के मदद से होता है। अगर हमारी सिस्टम में एनआईसी कार्ड है तो समझ लेना वाईफाई ऑन होगा। अगर एनआईसी कार्ड आपने नहीं लगाया है तो आपके सिस्टम में वाईफाई ऑन नहीं होगा, वाईफाई का फैसिलिटी नहीं आएगा। Okay, it is a circuit board install in a computer that provide a dedicated network connection to computer. तो ये कुछ इस तरह से दिखता है, जो एक बोर्ड है, पूरी की पूरी सर्किट बोर्ड है जिसको हम अपने कंप्यूटर में लगाकर किसी भी network के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। Okay, it is also called as network interface card, network adapter और लैन अडेप्टर। तो इसको हम बहुत सारे नाम से जानते हैं, जैसे कि network एडेप्टर हो गया, network इंटरफेस कार्ड हो गया या फिर लैन एडेप्टर हो गया। एंड इसके मदद से ही हम किसी भी network के साथ कनेक्ट होते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं कम्युनिकेशन मीडिया के बारे में। तो किसी भी network को फॉर्मेशन करने के लिए हमने तो networking device को समझ लिया, कितने तरह के network होते हैं समझ लिया, बट जब दो कंप्यूटर को या फिर दो डिवाइस को कनेक्ट करेंगे तो उसमें हम कौन सी मीडिया को यूज करेंगे, वो वायरलेस मीडिया होगा या वायर्ड मीडिया होगा, उसको हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो communication media means sending and receiving data from one device to another device. यानी कि जब हम किसी भी network में एक डेटा को सेंड करते हैं एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को, तब वो एक मीडिया के थ्रू ट्रांसफर होता है। तो मीडिया का मतलब होता है मीडियम। ओके, तो जैसे कि यहाँ दो तरह के मीडिया होते हैं, एक है वायर मीडिया। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो वायर्ड में भी बहुत तरह की वायर्ड आते हैं, जैसे कि ट्विस्टेड पेयर केबल हो गया, ऑप्टिकल फाइबर केबल हो गया या फिर कोएक्सियल केबल हो गया। यहाँ पर इमेज शो कर रहा है, देख सकते हो। ओके, देन एक और एक मीडिया होता है जो कि वायरलेस मीडिया। दो तरह के मीडिया होते हैं, एक वायर मीडिया, एक वायरलेस मीडिया। तो वायरलेस मीडिया के अंदर हम वाईफाई को यूज करते हैं, जनरली हम राउटर के अंदर वाईफाई को यूज करते हैं। देन उसके साथ साथ ब्लूटूथ का भी फीचर होता है। अगर आप ब्लूटूथ को भी ऑन करके दो तीन डिवाइस के साथ कनेक्टेड हैं तो आपका वो एक पर्सनल एरिया network हो जाता है। तो हम वायरलेस में वाईफाई या फिर ब्लूटूथ को यूज करते हैं। देन वायर मीडिया में बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन हो जाते हैं, जैसे कि optical fibre cable, coaxial cable, twisted pair cable, इस तरह से बहुत सारे केबल होते हैं जिनको हम यूज करते हैं अपने network में। ओके, तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि किस तरह से कम्युनिकेशन होता है मीडिया के थ्रू। आ, इस, तो यहाँ पर हम इस इमेज से समझते हैं कम्युनिकेशन मीडिया किस तरह से काम करता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर केबल लगा है फैक्स के साथ, किसी भी ऑडियो आउटपुट के साथ, देन सिस्टम के साथ। देन यहाँ पर बहुत सारे कंप्यूटर हैं, गेमिंग डिवाइस हैं, प्रिंटर हैं, जो कि वायरलेस मीडियम के थ्रू कनेक्टेड हैं, जो कि वायरलेस मीडियम का मतलब होता है वाईफाई, वाईफाई के थ्रू कनेक्टेड हैं। तो इस तरह से वायर एंड वायरलेस दोनों टेक्नोलॉजी को यूज करके एक network को फॉर्मेशन किया जाता है। ओके, तो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Types of Networking Topology के बारे में। Network topology represent a network arrangement consist of several node, यानी कि network टोपोलॉजी, यानी कि टोपोलॉजी का मतलब होता है जब हम network को एक प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करते हैं। एक network के अंदर जितने भी नोड कनेक्टेड है, नोड का मतलब होता है एक network के अंदर जितने भी डिवाइस कनेक्ट है उन सारे डिवाइस को हम नोड कहते हैं। तो जितने भी डिवाइस कनेक्ट है एक network के अंदर, जब हम उनको एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो उसे हम टोपोलॉजी कहते हैं। ओके, तो वो जो नोड होते हैं या तो वो सेंडर हो सकते हैं, रिसीवर हो सकते हैं, या फिर जो कनेक्टेड लाइन है वो भी हो सकता है एक नोड। ओके, तो टोपोलॉजी भी दोस्तों बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। तो पहला जो टाइप्स है वो है bus topology. In bus topology every node, that is every device is connected to a solo main cable line. Data transmitted in a single route from one point to another point. We can not transmit data in both way. It is mostly use for small network. तो इसका मतलब होता है बस टोपोलॉजी जो है उसमें एक सिंगल लाइन होता है, एक केबल होता है जिसके साथ जितने भी डिवाइसेस होते हैं वो सारे डिवाइस कनेक्ट होते हैं। ओके, एंड इस टोपोलॉजी के अंदर सिर्फ एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट तक डाटा जाता है। यानी कि मान लीजिए अगर आप इस डिवाइस से इस डिवाइस को डाटा सेंड कर रहे हैं तो एक टाइम में सिर्फ इस डिवाइस से इस डिवाइस को डाटा आएगा। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से भी डाटा सेंड हो और यहाँ पर रिसीव हो, देन यहाँ पर भी डाटा सेंड हो और यहाँ पर रिसीव हो, तो ये नहीं होगा। एक टाइम पर सिर्फ आप एक डिवाइस से ही डेटा सेंड कर पाएंगे और एक डिवाइस को ही रिसीव कर पाएंगे। ओके, और इस टोपोलॉजी को यूज किया जाता है स्मॉल एरिया network के लिए, यानी कि जो हमारा लोकल एरिया network है उसमें ज़्यादातर यूज किया जाता है बस टोपोलॉजी को। ओके, देन हम बात करते हैं रिंग टोपोलॉजी के बारे में। In ring topology, every computer connect to each site. The last computer connect to the first computer, thus forming a ring shape. यानी कि रिंग टोपोलॉजी के अंदर, अ, जितने भी कंप्यूटर होते हैं वो आपस में जो भी कंप्यूटर होते हैं उनके साथ कनेक्टेड होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल इस सिस्टम को ले लीजिए, इस सिस्टम अपनी, अ, नेबर का जो दो सिस्टम है उनके साथ कनेक्टेड है। ओके, तो इस तरह से ये आगे आगे कनेक्ट होते जाएंगे एंड लास्ट में जो लास्ट पीसी होगा वो अगेन, अ, फर्स्ट पीसी से कनेक्ट होगा, जैसे कि यहाँ पर कनेक्ट है। ओके, तो इस तरह से ये कनेक्ट जब होते हैं तो ये एक रिंग फॉर्मेशन करते हैं और इसीलिए इस टोपोलॉजी को रिंग टोपोलॉजी कहा जाता है। Okay, this topology allows to for each computer to have exactly two neighbouring computer, यानी कि इस टोपोलॉजी के मदद से हम एक सिस्टम को, अ, अपने नेबर का जो दो सिस्टम होते हैं उनके साथ कनेक्ट करते हैं। ओके, देन हम बात करते हैं स्टार टोपोलॉजी के बारे में। In star topology network all the node are connected by cable to a single node called hub. यानी कि स्टार टोपोलॉजी के अंदर एक हब होता है और उस हब से ही जितने भी डिवाइसेस होते हैं वो कनेक्ट होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो एक हब यहाँ पर है, देन इस हब से यहाँ पर पांच सिस्टम कनेक्टेड हैं। मैं यहाँ पर नंबरिंग कर देता हूँ, पांच सिस्टम कनेक्टेड हैं। ओके, तो इस तरह से स्टार टोपोलॉजी फॉर्मेशन होता है।
एंड यहाँ पर जो हॉप्स होता है वो सेंटर में होता है। ओके, जैसे कि यहाँ पर लिखा है व्हिच इज सेंट्रल नोड, ये हमारा सेंटर में होता है, सेंट्रल नोड होता है। हम जब भी किसी भी डिवाइस से एक डेटा को सेंड करना चाहेंगे तो वो डेटा डायरेक्ट आएगा हॉप के पास, देन हॉप से दूसरे डिवाइस को जाएगा। ओके, देन बात करते हैं the hub can be active और passive in nature. Active hub contain repeaters while passive hubs are considered non intelligent nodes. यानी कि जो हब्स यहाँ पर कनेक्ट होता है दो नेचर में होता है, या फिर एक्टिव नेचर में होता है या फिर पैसिव नेचर में होता है। इसका मतलब है अगर वो एक्टिव नेचर में है तो वो रिपीटर के साथ काम करेगा, एक चीज़ को बार बार जिस भी डिवाइस को डेटा सेंड करना है वो सेंड करेगा। मगर वो पैसिव नेचर में होगा तो वो थोड़ा नॉन इंटेलिजेंट वाला काम करेगा, यानी कि जो भी डेटा पर्टिकुलर डेस्टिनेशन को पहुंचना चाहिए उस डेटा को सारी नोड को शेयर करेगा, तो इससे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जनरेट होता है। तो इस तरह का काम करता है हॉप, और इसलिए आज के टाइम पर हॉप को ज़्यादातर यूज किया नहीं जाता किसी भी Network को फॉर्मेशन करने के लिए। Okay, then each node contain a reserve connection to the central node which the central node act as a repeater during data transmission. तो ये जो हॉप्स होता है दोस्तों, ये हॉप एक सेंट्रल नोड की तरह काम करता है। जब भी डेटा हम सेंड करना चाहते हैं तो डेटा सबसे पहले हॉप को जाएगा, देन हॉप से ही हम जिस डिवाइस को सेंड करना चाहते हैं वो उस डिवाइस को जाएगा। ओके, तो इस तरह से स्टार टोपोलॉजी काम करता है। ओके, तो हम नेक्स्ट टोपोलॉजी को डिस्कस करते हैं जो है mesh topology. In mesh topology all the node are connected with each other directly by communication channel और media. Mesh topology is point to point connection, यानी कि मैश टोपोलॉजी के अंदर जितने भी डिवाइस होते हैं वो सारे डिवाइस आपस से इंटरकनेक्टेड होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हो, ये डिवाइस यहाँ पर जितने भी डिवाइस हैं सारे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है। इससे भी कनेक्ट है, इस पीसी से भी कनेक्ट है, इस सिस्टम के साथ भी कनेक्ट है, इस सिस्टम के साथ भी कनेक्ट है, देन इसके साथ भी कनेक्ट है, यानी कि ईच एंड एवरी डिवाइस के साथ कनेक्ट होते हैं। ओके, तो ये हो जाता है मैश टोपोलॉजी। तो इससे ये फ़ायदा होता है कि हम पर्टिकुलर जिस भी डिवाइस को डेटा सेंड करना चाहते हैं इजीली हम सेंड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन होता है दोस्तों। Okay, then mesh topology has two unique transmission of data, that is routing and flooding. तो मैश टोपोलॉजी में डेटा ट्रांसफर होने के लिए दो टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, एक है राउटिंग टेक्नोलॉजी, दूसरा है फ्लोडिंग टेक्नोलॉजी। ओके, अब समझते हैं कि ये राउटिंग टेक्नोलॉजी होता क्या है, फ्लोडिंग टेक्नोलॉजी होता क्या है। Okay, in routing techniques the node possess a routing logic, but in the flooding techniques all node receive the same data. मतलब कि जो राउटिंग टेक्निक्स होता है उसके मदद से हम पर्टिकुलर जिस भी डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन डिवाइस को डेटा सेंड करना चाहते हैं हम डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं। बट जो फ्लोडिंग टेक्निक्स है उसके मदद से हम एक डेटा को अगर सेंड करना चाहते हैं तो वो डेटा जितने भी डिवाइस कनेक्टेड है सारे डिवाइस को जाएगा। मतलब कि ये ऐसे समझे।
अगर आप किसी भी डेटा को सेंड करना चाहते हो तो वो डेटा सारी डिवाइस रिसीव करेंगे, सारे डिवाइस को वो डेटा ट्रांसफ़र होगा। तो इससे क्या होता है, अगर किसी डिवाइस को ये डेटा अगर आ, नहीं चाहिए तो फिर भी उस डिवाइस को वो डेटा जाएगा, क्योंकि फ्लोटिंग टेक्निक्स में ऐसा ही होता है। ओके, बट आप उसी डेटा को अगर राउटिंग टेक्निक्स को यूज़ करके सेंड करते हो तो पर्टिकुलर आप जिस भी डिवाइस को सेंड करना चाहते हो सेंड कर सकते हो। जैसे कि अगर आप पहले डिवाइस से चार नंबर डिवाइस को सेंड करना चाहते हो तो आप easily direct point to point connection के मदद से सेंड कर सकते हो। ओके, तो हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं ट्री टोपोलॉजी के बारे में। Tree topology is the topology in which the nodes are connected hierarchically with all the nodes connected to the root nodes. Hence, it also known as hierarchical topology. Tree topology has a least three level of hierarchy. यानी कि ट्री टोपोलॉजी का मतलब होता है जब हम दो से तीन network को कनेक्ट कर लेते हैं और एक बड़ा network फॉर्मेशन करते हैं, उसे हम ट्री टोपोलॉजी कहते हैं। जैसे कि आप इमेज पर देख सकते हो, ये एक तरह का network है, एक हॉप के साथ तीन सिस्टम कनेक्ट है। यहाँ पर देन यहाँ पर फिर से एक हॉप है, देन इस हॉप के साथ अगेन थ्री सिस्टम कनेक्ट है, देन यहाँ पर फिर और एक हॉप्स है, देन इसके साथ भी और तीन सिस्टम कनेक्ट है। यानी कि ये एक तीन तरह का network हो गया, यानी कि ये ये तीन network हो गया एंड ये सारे तीन network एक ही सिंगल केबल के साथ कनेक्ट है। तो ये फॉर्मेशन हो जाता है एक ट्री टोपोलॉजी। ओके, तो इस तरह से ट्री टोपोलॉजी को डिजाइन किया जाता है। Tree topology is supply in wide area network. It is an extension of bus topology and star topology. तो इसका मतलब होता है ट्री टोपोलॉजी को वाइड एरिया network बनाने के लिए यूज किया जाता है और इसको हम जो बस टोपोलॉजी हमने डिस्कस किए, जो स्टार टोपोलॉजी डिस्कस किए, इन सारी टोपोलॉजी की अपग्रेड वर्जन भी कह सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर इमेज पर देख सकते हो। तो ट्री टोपोलॉजी तो अभी पॉसिबल होगा जब हम तीन से ज़्यादा टोपोलॉजी को आपस में कनेक्ट करेंगे, उससे हम ट्री टोपोलॉजी कहेंगे। ओके, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो at least three level of hierarchy, यानी कि उसमें तीन लेवल होगा। जैसे कि यहाँ पर तीन तरह की network है एंड ये तीनों network एक ही सिंगल केबल के साथ कनेक्ट हैं, तो ये हो जाता है ट्री टोपोलॉजी। ओके, देन हम अब बात करते हैं हाइब्रिड टोपोलॉजी क्या है। ओके, हाइब्रिड तो ऐसे समझ लीजिए कि जब हम बहुत सारी टोपोलॉजी को मिक्सअप करते हैं उसे हम हाइब्रिड टोपोलॉजी कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर स्टार टोपोलॉजी है, रिंग टोपोलॉजी है, बस टोपोलॉजी है। जब ये सारे टोपोलॉजी एक ही network में कनेक्ट हो जाएंगे इसे हम हाइब्रिड टोपोलॉजी कहेंगे। Okay, a hybrid topology is a basically network topology comprising two or more different types of topology. इसका मतलब होता है जब इसका मतलब होता है जब दो से ज़्यादा टोपोलॉजी आपस में कनेक्ट होंगे उसे हम हाइब्रिड टोपोलॉजी कहेंगे। ओके, It is a reliable and scalable topology simultaneously costly one. तो इसका मतलब होता है ये एक रिलायबल टोपोलॉजी है। आ, हम सेगमेंट करके star topology, ring topology, bus topology पहले फॉर्मेशन कर लिए, देन उसके बाद जब हम इन सारे टोपोलॉजी को आपस में कनेक्ट करेंगे तो वो एक रिलायबल टोपोलॉजी हो जाए हो जाता है, जिसको हम हाइब्रिड टोपोलॉजी कहते हैं। तो ये थोड़ा कॉस्ट कॉस्टली होता है दोस्तों, क्योंकि इसमें बहुत सारे केबल को यूज़ किया जाता, बहुत सारे केबल को यूज़ किया जाता है, बहुत सारे मीडिया, चाहे वो वायर हो या फिर वायरलेस मीडिया को यूज़ किया जाता है, तो इसलिए तो ये एक कॉस्ट इफेक्टिव टोपोलॉजी हो जाता है। Okay, then it receive the merit and demerit of the topology use to build it. And ये जो हाइब्रिड टोपोलॉजी है ये दोनों चीज़ों को रिसीव करता है, वो मेरिट हो या फिर डिमेरिट हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप दो तीन टोपोलॉजी को आपस में कनेक्ट करके हाइब्रिड टोपोलॉजी बनाए हैं, तो अगर मान लीजिए स्टार टोपोलॉजी पर कोई भी गड़बड़ आया तो वो गड़बड़ पूरी की पूरी हाइब्रिड टोपोलॉजी पर इफेक्ट पड़ेगा। ओके, यानी कि एक network में छोटा सा भी कोई कोई प्रॉब्लम आया तो वो पूरी की पूरी टोपोलॉजी को, पूरी की पूरी हाइब्रिड टोपोलॉजी को डैमेज कर सकता है। ओके, तो ये तो हो गई दोस्तों डिफरेंट टाइप की टोपोलॉजी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। मैं नहीं चाहता कि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लंबा हो, एक घंटा दो घंटा। मैं चाहता हूँ वीडियो कंफर्टेबल हो, ज़्यादा से ज़्यादा thirty to forty minutes, overall thirty minutes मुझे पसंद है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कोई बंदा दो से तीन घंटा बैठकर पढ़ाई करेगा या फिर किसी चीज़ को समझेगा। ओके, तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा, इस वीडियो को आप जितना अच्छे से ध्यान से देखेंगे, जितना अच्छी तरह से समझ पाएंगे, आप उतना ही cyber security फील्ड में आगे बढ़ पाएंगे। ओके, तो इस वीडियो को फिलहाल लाइक कर दें एंड प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करें। तो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट networking कैसे काम करता है, किस तरह से आईपी एड्रेस एलोकेट होते हैं, किस तरह से मैक एड्रेस काम करता है, किस तरह से आईपी एड्रेस काम करता है, इन सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों हम आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे। ओके दोस्तों, तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।